नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। रांची में सेना की जमीन घोटाला मामले में कारोबारी विष्णु अग्रवाल को बड़ी राहत मिली है। पाँच महीने से जेल में बंद विष्णु अग्रवाल को झारखंड हाईकोर्ट ने उन्हें जमानत दी है। हाईकोर्ट ने उन्हें एक लाख रुपए के दो निजी मुचलके पर जमानत दी। कोर्ट की ओर से कहा गया कि निचली अदालत में हर निर्धारित तारीख को विष्णु अग्रवाल को उपस्थित होना होगा। कोर्ट ने जमानत के दौरान ये भी शर्त रखी है कि उन्हें अपना पासपोर्ट ट्रायल कोर्ट में जमा करना होगा। अठारह सितंबर 2023 को ईडी कोर्ट ने विष्णु अग्रवाल की जमानत अर्जी खारिज कर दी थी। इसके बाद उनकी ओर से हाई कोर्ट में जमानत याचिका दाखिल की गई थी। विष्णु अग्रवाल के मामले में सुनवाई 5 जनवरी को पूरी हो गई थी। इस मामले में ईडी का पक्ष सुनने के बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। न्यायाधीश जस्टिस दीपक रोशन की कोर्ट में विष्णु अग्रवाल की ओर से हाई कोर्ट के अधिवक्ता इंद्रजीत सिन्हा, सुमित गड़ोदिया, अर्पण मिश्रा और ऋषभ कुमार ने बहस की थी। रांची के चेशायर होम रोड स्थित एक एकड़ जमीन और सिरमटोली स्थित सेना की जमीन की मनी लॉन्ड्रिंग कर खरीदारी करने का आरोप है। ईडी ने रिमांड नोट में इस बात का जिक्र किया है कि चेशायर होम रोड की जमीन के कागजात फर्जी तरीके कोलकाता स्थित रजिस्ट्री ऑफिस में तैयार किए गए थे। जमीन की खरीदारी में मनी लॉन्ड्रिंग भी हुई है। विष्णु अग्रवाल को 31 जुलाई 2023 को ईडी ने पूछताछ के बाद गिरफ्तार किया था। उन पर चेशायर होम रोड की एक एकड़ की जमीन गलत ढंग से खरीदने का आरोप लगाया है। इस मामले में विष्णु अग्रवाल सहित 10 आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र भी दाखिल हो चुका है। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।